दोस्तो आज मैं आपके साथ सेयर कर रहे हूँ आलू पालक की बहुत ही ज्यादा टेस्टी और बहुत ही हेल्दी नास्ता की देस्ट पी ये नास्ता बाहर से तो कुरकुरा होता है अंदर से सौफ्ट और बनाने में बहुत आसान इसे बनाने के लिए मैंने पालक लिया है 200 ग्राम इनको अच्छे से धुलने के बाद रफली इनको बारीक बारीक काट लिया है एक टमाटर है इनको भी बारीक काट कर लिया है एक कच्चे आलू को कदुकस करके लेंगे दो तीन बार धुल कर उसे छान कर ले लेजिए थोड़े से बारी कटे हुए हरा धनिया आलू की जगा आप एक प्याज को बारी काट कर ले सकते हैं जो लोग आलू पसंद ने करते हैं या सुगर के पेसेंट हैं और दो बारी कटी हुए हरी मिर्च आधा चम्मच अधरक लसुन के पेस्ट एक चम्मच कुटे हुए लाल मिर्च एक चम्मच जीरा एक चम्मच धनिया पौडर और एक चम्मच नमक डालेंगे आधी नीबू का रस निचोड़ लेंगे नीबू की जगा आप दही का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो दो से तीन चम्मच आप दही डाल सकते हैं इसके अंदर या एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर इससे नास्ते में थोड़ी खटास आएगी और नास्ता थोड़ा फूला फूला सा बनेगा अब हम इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे तो चलिए इने मिक्स कर लेते हैं हाथ से रफ करते हुई जिससे मसाले और सबजियां अच्छे से मिक्स हो जाएं और सबजिया थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए ढख कर रख देंगे 10 मिनट बाद ये देखिए सब्जियें काफी सॉफ्ट हो गई है और इन में काफी सारा मौश्चर है तो अब हम इसके अंदर डालेंगे बेसन बेसन मैंने आधा कप लिया है बड़े चम्मच से 4 चम्मच है और 1 चोथाई कप चावल का आठा चावल के आठे से ये नास्ता कुरकुरा बनेगा और सब्जियों में बाइंडिंग का काम करेगा तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जियों में काफी सारा पानी होता है तो इसमें अलग से पानी डालने की जरूद नहीं है हम सब्जियों के पानी से ही इस मिस्टर को तयार करेंगे सब्जियों में जैसे जैसे नमक घुलेगा सब्जियां और सौफ्ट होंगी और ये मिस्टर नरम पड़ जाएंगे तो देखिए थोड़ी देर इन्हें मिक्स करने के बाद ये मिस्टर इस तरह का तयार हो गया है अब हम एक बर्तन लेंगे इनको ओल से ग्रीस कर लेंगे मैंने केक्टिन ली है इसकी जगा छोटी प्लेट या छोटी ठाली ले लिजिए अब इसके अंदर ये सब्जियों का मिस्टर डाल देंगे इनको चम्मच से दबाती हुए इस तरह से फैलाएंगे बहुत ज्यादा इस मिस्टर को गीला मत रखिएगा अगर गीला हो जाए तो थोड़ा सा चावल का आटा और मिक्स कर लिजिएगा क्योंकि जब हम इने भाप में पकाएंगे न तो सब्जियां और गलेंगी और ये नास्ता हमारा पर्फेक्ट बनेगा तो चलिए अब हम इने इस्टीम कर लेते हैं इस्टीम करने के लिए एक बड़े बरतन में मैंने एक किलास पानी गरम कर लिया है इसे इसके अंदर रखेंगे और इसे ढख कर 10 मिनट तक पका लेंगे 10 मिनट बाद ये देखिए अच्छे से ये कूख हो गया है अब हम इस बरतन को निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे अच्छे से ठंडा होने के बाद ये देखिए ये मिस्तरल बरतन अपने आप छोड़ दिया है थोड़ा रह गया है तो हम इनके किनारे के तरफ शाकू घुमा लेंगे जिससे ये आसानी से निकल जाए अब हम इनके पीसेश कट कर लेंगे तो मैं इने ट्रैंगल सेप में काट रही हूँ इनके चोकोर-चोकोर पीसेश भी कर सकते हैं अपने पसंद के इसाब से कट करने के बाद हम इने निकाल लेंगे बरतन से ये बहुत आसानी से निकल जाते हैं इने बिना फ्राई कियो भी खा सकते हैं और तीन से चार दिन तक फ्रीज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, बट फ्राइ करने से ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और क्रिस्पी बनते हैं, तो मैंने एक पैन में दो चम्मच ऑईल गरम कर लिया है, इसके अंदर हम एक एक करके डाल देंगे जितना पैन में आजाए, एक तरफ से अच्छे से सिख जाने पर हम इन्हें दूसरी तरफ पलट लेंगे, इन्हें आप डी फ्राइ भी कर सकते हैं, बट कम ऑईल में भी ये नास्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं, और ऑईली नहीं होते हैं, तो देखिए दूसरे तरफ से भी अच्छे से फ्राइ हो गया है, अब हम इन्हें निकाल लेंगे और दूसरा बैस भी फ्राइ कर लेंगे, और ये देखिए आलू पालक का ये नास्ता तयार है, ये नास्ता हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी बहुत है, पाहर से क्रेश्प और अंदर से सौफ्ट है, त अबसान नबाद